जवाद भाई।
अस्सलाम वालेकुम।
वाह साइंस अलैकुम क्या कहना चाहेंगे सर?
<laughs> कुछ नहीं, मैंने कहा आपकी खैरियत लें, बड़े दिन हो गए।
सर बिल्कुल ठीक कोई नई ताज़ी कोई डेवलपमेंट अपनी लाइफ का कोई नया कोई अपडेट सुनाए कोई कोई अपडेट? आप बड़ी इस्लाम की उसमें I forgot किस फ़िक़्ह को आप पढ़ रहे थे but you were trying you were studying very deeply and academically. Uh, is there any update in the way of thinking या have you learned any कोई आपने नई चीज़ सोची है?
सी सीख तो बहुत कुछ रहे हैं, पढ़ भी बहुत कुछ रहे हैं। रिसर्च मेरी आजकल शरिया के शरिया के ऊपर चल रही है, रिसर्च मेरी।
जारी ओके। किस किसी स्पेसिफिक मज़हब के ऊपर या you know just
uh, as I I I am मेरी जो रिसर्च है वो शरिया पूरे शरिया के ऊपर है। द ओरिजिन ऑफ शरिया कि शरिया शुरू कैसे हुई?
अच्छा।
जैसे कि हम लोग ये तो एक चीज़ जानते हैं कि शरिया की डेवलपमेंट एक हुई। जैसे कि पहले 10 साल में बहुत कम थी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो जो लाइफ़ थी, पहले 10 साल में तो बहुत कम थी। क्यों?
उसके ऊपर एक वर्ड भी है जो जो कुछ सज़ाएँ, जो कुछ क़वानीन बेसिक से जो क़वानीन जो कुरान में बताए गए हैं, उनको क्या कहते हैं? जैसे जैसे हाथ काटने की सज़ा या रजम की सज़ा जो रसूलुल्लाह की ज़िंदगी में जो हुए
क्या मतलब हुदूद हुदूद जो
हदूद तो है लेकिन I can't remember there is a certain word जो कि 4 या 5 ही बनते हैं। I think they are strictly driven from Is that what it's called? Is that is that only called hudud? Hudud? I thought I thought hudud was just for anyway, it doesn't matter. Uh, चलें आप शरिया को पढ़ रहे हैं, उसकी एवोल्यूशन को पढ़ रहे हैं ओरिजिन के बाद, तो क्या उसमें
उम उम, सो अ, मैं ये पढ़ रहा था कि किस तरह उसकी डेवलपमेंट हुई है अ अ, जैसे ह हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के बाद बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट्स उसकी ज़्यादा हुई हैं, rather than in his own life उनकी अपनी ज़िंदगी में बहुत कम डेवलपमेंट हुई थी। और उनकी जब जब वो यानी गुज़र गए, जब उनकी फ़ौत हो गए तो उसके बाद
विसाल हो गया, विसाल is the more respected word.
या विसाल हो गए तो तो <chuckles> तो उसके तो उसके बाद बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट हुई, बल्कि after that there was more development rather than उनकी अपनी लाइफ़ में। तो मैं उसके ऊपर रिसर्च कर रहा हूँ कि किस तरह बदली है और आज जो हम देखते हैं शरिया को इट्स इट्स अ डिफरेंट किस तरह डिफरेंट है एज़ टू द ओरिजिन।
स्टार्टिंग पॉइंट तो आजकल मेरा मैं एक रिसर्च पेपर बना रहा हूँ उसके ऊपर, काफ़ी काफ़ी बड़ा है।
लेकिन where are you going with this? Are you going towards कि because it happened after रसूल अल्लाह के गुजरने के बाद जो एक इंसानी सोच थी, ये इसका प्रोडक्ट है, जो शरिया लॉ है, जो ऑब्वियसली जो कॉम्प्लिकेशन है, जो it's quite complicated. So are you saying कि because that came ये रसूल के जाने के बाद लोगों ने बनाया, that's why it can either be dismissed or respected or not respected or modified. आप where where are you trying to go with that?
अ अ, मेरी असल में इस इस बारे में अब सोच बदल गई है कि मैं लोगों को बताऊँ कि वो क्या सोचें। क्योंकि देखें बहुत लोग हैं, हर बंदा ये कहता है कि जी मैं सही हूँ जी, मेरी सोच सही है जी। देखिए मैं अब मैं अपने आप को इस तरह देखता हूँ कि मैं एक रिसर्चर हूँ। मैं रिसर्च सामने ला सकता हूँ, अब आप उसमें से क्या सोच निकालेंगे वो आपके ऊपर है। अब ये मैंने छोड़ दिया कि जी लोगों को कन्विंस करना है जी, कि इस तरह आप सोचें, उस तरह आप सोचें, फिर मेरा एक तबका बन जाएगा, फिर आपका एक तबका बन जाएगा, उसका कोई फ़ायदा नहीं होता और लोग डिवाइड हो जाएँगे और डिवाइड हो जाएँगे और लड़ाइयाँ होंगी और लड़ाइयाँ होंगी, फिर और चीज़ें होंगी, तो उसका कुछ फ़ायदा मैं सिर्फ़ एक रिसर्च कर रहा हूँ, अब लोग उसमें से क्या उस रिसर्च
जी। लेकिन I I get your point लेकिन उस रिसर्च का भी कोई मकसद होता है यू यू कि आप उसके कोई नतीजे पे पहुँचना चाहते हैं, कोई किसी किसी कंक्लूजन तक पहुँचना चाहते हैं। आपको अ, अगर कोई कंक्लूजन मिलता है, तो आप क्या करेंगे उसके साथ?
पर्सनली पर्सनली मैं अगर एक कंक्लूज़न पे पहुँचता हूँ इस रिसर्च से, तो मैं बस वो कंक्लूज़न शेयर करूँगा। अब लोग उस उस कंक्लूज़न से करते क्या हैं वो उनके ऊपर है, अब मैं उसको तो डिसाइड नहीं कर सकता और ना ही
लेकिन कोई भी एजुकेटर लेकिन अ, जवाद कोई भी हर एजुकेटर टेक्निकली स्पीकिंग यही करता है ना हम कि you have you you think कि जो वो समझता है कि मैं I have discovered something and it's worth sharing और now you can say कि उसके अंदर कितना पैशन है। अब जैसे साइंटिस्ट जो है for example you know they उनको भी एक तरीके का कोई ये जो अ, अ, क्या कहते हैं उनको ये जो इंटेलिजेंट डिजाइन वाला जो मॉब है वो कहते हैं ये भी प्रीचर्स हैं ये प्रीच करते हैं ये हमें स्कूलों में जबरदस्ती हमें पढ़ाते हैं ये। But you know when you listen to Neil deGrasse Tyson or something they they think that we're doing something very noble you know which we have discovered something we have come to हम एक कंक्लूजन पे आए हैं और अब हम उस कंक्लूजन को दुनिया तक पहुँचा रहे हैं। सो टेक्निकली स्पीकिंग तो हर कोई बस पहुँचा ही रहा होता है। um, कोई किसी ने बंदूक तो नहीं रखी होती किसी के साथ में।
हाँ, नहीं वो बात सही है। मैं बस मेरा ये कहने का मकसद है कि मैं बस रिसर्च कर रहा हूँ।
Okay.
और यही है, आप पूछ रहे थे कि क्या डेवलपमेंट्स हुई हैं, तो मैं बस
Okay, no, no, that's good. I'm very excited, man. लेकिन मुझे anyway, I, I wanted to know कि आप कि क्या आपके फिर एक कि आप जीते जागते इंसान हैं, आप रोबोट नहीं हैं अनफॉर्चुनेटली जो इस तरह के हमारे आलमीन करते हैं। यानी you know I was listening to वो अभी मुफ्ती अबू लैथ का जो अभी आखिरी सेशन था ना, मैंने बड़े अरसे बाद मुफ्ती अबू लैथ को सुना। उन्होंने पूरा सेशन वेरी इंटरेस्टिंग, आप उसको देखिएगा, मुझे बड़ी चीजें सुनने को मिली, सीखने को मिली। जो यासिर कादी के उन्होंने जिस तरह उठा के पटक पटक के मारा है, उनके अपने क्लिप उन्होंने रिसर्च की होगी, उनके क्लिप उठा उठा के दिखाए, यहाँ पे आप ये कह रहे थे, यहाँ पे ये कह रहे थे, और with whatever you know like the point is कि आप जब मैं यासिर कादी को देख रहा था, मैं कह रहा था इतना कुछ रिसर्च करने के बाद, पढ़ने के बाद, you become very monotonic, एक तरीके के रोबोट बन जाते हैं। वल्लाहु आलम at the end, you know you have a own brain, maybe we could be wrong, आप गलत हो सकते हैं अपने कंक्लूजन के साथ, पर at least have the courage कि कोई कंक्लूजन वो दे सकें आप। uh, उनकी इतना बड़ा आलिम होने के बाद, पीएचडी फ्रॉम येल के होने के बावजूद, he saying you know we can not question this. It's like okay, alright, you know, um, I hope you don't become like him.
नहीं, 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 देखें बात ये होती है, मैं मेरा दिमाग तो यूँ है कि मैं एक रिसर्च कर रहा हूँ, चले मान लें कि मेरा कंक्लूज़न एक सिनेरियो में सही है, ठीक है? 100% सही है, मैं एक बात कह रहा हूँ। तो मैं क I will have the confidence to say कि सही है। लेकिन जब कोई आलिम या कोई स्कॉलर, चाहे वो गोरा हो, मुस्लिम हो, अरबी हो, चाहे वो कहीं से भी हो, अगर वो मेरे रिसर्च को कहता है कि आपकी रिसर्च में ये, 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 ये गलतियाँ हैं, तो I will own it, I will say okay म मैं एक मैं एक रिसर्चर हूँ और मेरे से गलतियाँ हो गई।
Of course.
मैं एक मैं एक इंसान हूँ, मैं देखूँगा कि क्या उस बंदे का रिस्पॉन्स क्या उसमें तो कोई गलती नहीं है, ये भी देखना ज़रूरी है।
हाँ। ब- लेकिन म- मेरा पॉइंट ये ऑब्वियसली अगर कोई आपको एकेडमिकली तो आप you can be proven false और करेक्ट, ये तो हो सकता है, बट my point मैं जो आपको कहना चाह रहा था कि you know sometimes if you if are you prepared कि आपकी research if it can lead you away from your faith, अगर आपको अपने फेथ से वो दूर ले जाती है, do you think that you are prepared for it और you are looking, क्योंकि ये तो एक वर्च्यूस बात है ना कहना कि मेरे ईमान को नहीं कोई छेड़ सकता, तो फिर पढ़ने की क्या जरूरत है फिर?
The I'm just going where it's leading me. Now that could be where you
Okay, that's good. Yeah, okay, no, that's good. I'm speculating. मैं सिर्फ speculate कर रहा हूँ.
No, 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 that could lead me to where you're saying मैं वहाँ भी जा सकता हूँ जहाँ आप कह रहे हैं, लेकिन मैंने कोई डिसाइड नहीं किया है।
If it takes, okay, obviously, okay, okay.
research मैं बस चल रहा हूँ, रिसर्च जहाँ लेके जा रही है, अब उसमें टर्न उसमें टर्न्स भी आ रही हैं, उसमें ऊँच-नीच भी आ रही है, बस मैं चल रहा हूँ उसके साथ।
That's, that's a very good.
हाँ।
That's very good, Javed. I'm proud of you, Jawad. Uh, anyway, thank you for checking in.
हाँ, मैंने मैंने कहा मैं आपसे खैरियत ले लूँ इन पर्सन, मैसेज तो कर लेते हैं फिर मैसेज
<laughs> खैरियत, खैरियत। चलें, ओके। आप आप आपका कोई हमारा कोई सोशल मीडिया पे कांटेक्ट नहीं है हमारा कोई?
I think we're in DMs I think एक दफ़ा बहुत पहले किया था।
ढूँढ लीजिएगा। ओके, ओके चलें। व्हाट्सएप पे कर दीजिएगा।
चलें डीएम कर डीएम कर दूँगा Instagram okay.
Okay thank okay, okay. Alright, that was Jawad. मेरे इस नेक काम को जारी रखने के लिए मुझे PayPal या Patreon पे ज़रूर सपोर्ट कीजिए ताकि मैं अपना पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सकूं।